नमस्कार मित्रों, अभी हम जिस जगह मौजूद हैं उस ये क्षेत्र समस्तीपुर जिला के हसनपुर प्रखंड के लगभग आप दूधपुरा पंचायत कह सकते हैं इसको, क्योंकि यहाँ तीन पंचायत है, दूधपुरा और देवधा, इधर मंगलगढ़। और अभी हम जिस रोड पे खड़ा हैं, यह रोड जो है रोसरा टू राजघाट, आज से लगभग ढाई तीन साल पहले इसका कार्य जो है सो चालू किया गया था। यहाँ के जो हसनपुर के जो विधायक राजकुमार जी हैं, उन्हीं के आ, सेशन में यह रोड जो है सो चालू किया गया था। और अभी वर्तमान में मैं आपको बताऊंगा तो आपका होश उड़ जाएगा। वर्तमान विधायक मुख्यमंत्री, भूतपूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद के बेटे तेज प्रताप यादव जो है सो इस हसनपुर विधानसभा के विधायक वर्तमान में हैं। और अभी उनके कार्यकाल में अभी भी इस रोड का जो है सो काम चालू है। और इस रोड के जो एजेंसी हैं, इतना घटिया इस रोड का जो काम किया है, मैं आपको बताऊंगा तो शायद आप सोचने पे मजबूर हो जाएंगे। फिलहाल मैं बात में बाद में चर्चा करूंगा, लेकिन वर्तमान में स्थिति आपको अभी बताता हूं। अभी आप देख लीजिए मेरे पीछे जो बालू का, ये जो मिट्टी का जो कार्य जो रोड के साइड में दिया जा रहा है, देख लीजिए कि लगभग आधा से ज़्यादा मिट्टी पूरे रोड पे बिछा के छोड़ दिया है, जिसके कारण अगर हम अभी जिसके कारण अभी जो है सो इस रोड पे जो है सो जितने भी लोग लगभग यहाँ से अगर पूरब की दिशा अगर हम जाते हैं तो लगभग हजारों गांव, लगभग हसनपुर प्रखंड और हसनपुर से जो है सो आ, मतलब बिथान प्रखंड, यानी दो प्रखंड गांव है। फिलहाल इस रोड का जो मेन जो रोड रूट है, इस रोड का मेन लाइन है हसनपुर टू राजघाट। वहाँ के लोग अभी वहाँ से घर से निकलते हैं तो रोसरा जाने, रोसरा अनुमंडल है, रोसरा जाने वक्त जो है सो आपको एक सेट घर से कपड़ा लेकर जाना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरह से इस रोड के जो एजेंसी मालिक है, जो जैसे जो काम जो किए हैं उनके द्वारा जो काम घटिया किया गया है, रोड पे आधा से आधा ज़्यादा बालू कर रख दिया गया है। आप घर से अगर अभी देख लीजिए, मैट्रिक का परीक्षा चल रहा है, उस दरमियान में घर से बच्चे और उनके गार्जियन जिनके पास फोर व्हीलर है वो तो गाड़ी में बंद होकर चले जाते हैं, लेकिन बताइए जो इस मोटरसाइकिल से जिनके पास साधन नहीं है वो इस रोड से जाते हैं तो उनको रोसरा जाते जाते वो उनको नहाना पड़ता होगा, कपड़ा चेंज करना पड़ता होगा। इस रोड एजेंसी के मालिक जिस तरह से इस रोड पे काम कर रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ अभी इस रोड के एजेंसी के जो मालिक हैं, रात में दस बजे में मैं काम काम करता है और बिना लाइट का काम करता है, बिना लाइट का काम करता है। मैं आपको आगे में वीडियो दिखाऊंगा कि किस तरह से देखिए टॉर्च मार के इस रोड का जो है सो पिचिंग करता है। और पिच का जो घटना है देख लीजिए, इस पिच का घटना क्या है।
दस दिन दस दिन नहीं हुआ इस रोड का में, आ, मतलब जो है सो किया हुआ ये पीसीसी और दस दिन में इस रोड का जो घटना उतर गया। आप अगर गाड़ी से चलते हैं कभी आप उतर के देखिए इस रोड का पूरा रोड बन रहा है और पीछे से रोड टूट जा रहा है। बताइए इस क्षेत्र के जनता इस क्षेत्र के लोग को किस तरह से आ, मतलब जो है सो आप आ, मतलब बौखलाया जा रहा है ठगा जा रहा है। क्या यही यहाँ के जो विधायक हैं उनको इसी तरह से यहाँ के वोट जनता वोट दिए थे उनके साथ ठगी करने के लिए? मैं आपको दिखाना चाहूंगा ये इस क्षेत्र में जो है सो लगभग कई वर्षों बाद मैं कह सकता हूं कि इस क्षेत्र के लोगों को जो है सो एसएच का जो एक जो रोड जो एसएच दिया गया था और काफ़ी इस क्षेत्र के लोग खुश थे कि हमारे तरफ से हमारे गांव के तरफ से एसएच गया हो और इससे हम लोग का, का विकास होगा। मैं आपको बता दूं कि ये रोड बनने से लगभग पूर्वी क्षेत्र के लोग को 20 किलोमीटर के लमसम जो है सो रोसड़ा जाने के लिए ज़्यादा तय करना पड़ता, लगभग 15 से 20 किलोमीटर का जो दूरी होता है वो कम हुआ है इस क्षेत्र के लोगों को यहाँ अनुमंडल जाने के लिए, लेकिन जिला भी जाने के लिए। लेकिन यहाँ के जिस क्षेत्र के जो यहाँ के जो एजेंसी जो कार्य निर्माण है वो इतना घटिया निर्माण कर रहे हैं कि शायद अगर आप देखिएगा तो आपका पैर तले होश उड़ जाएगा। मैं आपको बताऊं, नियम की बात अगर आप करिएगा तो नियम की बात है कि आप रोड के साइड में जो है सो तीन फीट से ज़्यादा गड्ढा शायद नहीं खून सकते हैं। मुझे शायद उनका जानकारी नहीं है, लेकिन मैं बताऊंगा, इस पर मैं दावा नहीं करता हूं। लेकिन जहां पे 20 फीट 10 फीट 15 फीट गड्ढा है, वहीं से इस रोड के निर्माण वाले ने वहां से पाँच फीट गड्ढा को और जो है सो मिट्टी काट कर रोड के निर्माण में कार्य कर दिया गया था। लेकिन यहाँ के इस क्षेत्र के जनता, भोली भाली जनता को जो है सो किस तरह से ठगी करके और ये पैसा अपना भजाना चाहते हैं। मैं यहाँ के इस रोड के इंजीनियर से मैं पूछना चाहता हूँ, क्या आपने जब निर्माण कार्य करते हैं तो क्या आप देखते हैं, कैसे आप उसका जो है सो आ, का कार्य को आगे बढ़ाने के लिए बोल देते हैं? बताइए हमको आप। जहाँ जहाँ 20 फीट का गड्ढा था वहाँ भी जो है सो रोड को जो मिट्टी काट कर भेज दिया। अभी वर्तमान में बताइए ये पूरा जो मिट्टी बताइए ये मिट्टी जो साइड में डला जा रहा है किस किस तरह से लोगों को पर एक मिनट में एक गाड़ी यहाँ से गुजरती है। और यहाँ के जो लोग हैं, जो स्थानीय लोग, जो बिजनेसमैन है या जो अभी परीक्षार्थी हैं, उनके जो गार्जियन हैं उनको दो सेट कपड़ा लेकर जाना पड़ेगा। उनको रोसड़ा में जाके पहले नहाना होगा, तब जाके परीक्षा हॉल में वो जाके परीक्षा देंगे। और मैं वो, वो तो इस क्षेत्र के इस क्षेत्र के लोकसभा सांसद महमूद अली केसर, ठीक है आपके क्षेत्र में या नहीं आता है, लेकिन आप क्या पहल नहीं कर सकते इस क्षेत्र के जनता के लिए? क्या आपको इस क्षेत्र के जनता इसी तरह से आपको 10 साल से यहाँ के सांसद बना के भेजे हैं? मैं वर्तमान विधायक प्रतिनिधि से मैं पूछना चाहता हूँ जो इस क्षेत्र के पदभार लिए हैं विभा देवी, विभा देवी, क्या मैं पूछना चाहता हूँ, आपने कभी इस क्षेत्र, इस रोड के बारे में कभी पहल किया है? क्यों नहीं किए आप? ये आपके लिए है, मेरे लिए है, हम सब के लिए है। इस क्षेत्र के, इस क्षेत्र में जो रोड बन रहा है, आपको शायद पता होगा कि इस रोड नहीं बनने के कारण पूर्वी क्षेत्र के लोगों को जो है सो 20 किलोमीटर घूम के रोसड़ा और जिला समस्तीपुर जाना पड़ता था। लेकिन इस रोड के निर्माण से आज जो है सो 20 किलोमीटर 15 किलोमीटर कम दूरी करना पड़ता है और लोग आसानी से रोसड़ा समस्तीपुर चल जाते हैं। लेकिन आप देखिएगा कभी गाड़ी से उतर कर जो बंद बड़ी में चलने वाले जो वीआईपी लोग हैं, मैं नाम नहीं किसी का बोलना चाहूँगा, लेकिन वो जा रहे हैं, उनसे कभी देख देखिएगा कि आपकी गाड़ी किस तरह से रोड पे चलती है। कभी उतर के देखिएगा, आगे से रोड बन रही है और पीछे से जो है इसका सिस्टम गड़बड़ा रहा है। मैं आपको वीडियो भी दिखाऊंगा कि जो रात में 10 बजे में, रात में 10 बजे में यहाँ जो है सो निर्माण कार्य करती है। बताइए, ये 10 से 15 दिन पहले इस, ये इसका जो है सो वो किया गया, बताइए। आप शायद मैं कैमरामैन से दिखाना कहूँगा कि आप नीचे दिखाइए, यह यही पिचिंग पिचिंग है, अभी तक यही पिचिंग है। मैं आपको बता देता हूं कि ये तीन साल लमसम होने वाले हैं इस रोड का। अभी तक बताइए, इस रोड का जो मेन अप्रोच है, परसा से आगे कुंडल है, वहाँ पे छोटा सा पुल का निर्माण है, अभी तक नहीं किया गया है। क्या यही कार्य होता है? मैं आपको बताऊंगा कि बताइए, इस कोरोना काल में, इस कोरोना काल में जहां पे मजदूर जो है सो बाहर से घर आके मजदूरी मजदूरी नहीं मिला था, घर पे आपके बैठे हुए हैं, क्या ये ये कंस्ट्रक्शन विभाग इस क्षेत्र के लोकल मजदूर को अगर यहाँ पे काम देते हो, क्या उनका पेट नहीं भरता? क्या यहाँ पे मजदूरी, क्या यहाँ पे रोजगार सृजन नहीं होता? बताइए, मशीन से काम करके और मशीन के काम करके ज्यों त्यों मिट्टी भरकर पूरा जो है सो रोड पे आधा आधी छोड़ दिया है और यहाँ के इस क्षेत्र के जनता को, भोली भाली जनता को मूर्ख बनाकर और जो है सो जैसे तैसे काम करके जो है सो अपना बिल भजाना चाहती है। अभी मैं जिस जगह जिस जगह पे खड़ा हूँ, यहाँ के बगल में देखिए, मैं आपको कैमरामैन से दिखाना चाहूँगा, ये कोचिंग है। यहाँ पे जो है सो सैकड़ों बच्चे यहाँ पे पढ़ने आते हैं और दिन रात यहाँ पे इस रोड कभी बिजी नहीं रहता, एक मिनट में एक गाड़ी गुजरती है। और मैं यहाँ के जो स्थानीय जो ये टीचर हैं, चाहे स्कूल मालिक है या क्या है, मैं इसमें जानना चाहूँगा कि आपको अभी किस तरह से इस रोड कंस्ट्रक्शन के मिट्टी जो है वो जो मिट्टी के कारण किस तरह से आपको यहाँ पे परेशानियाँ झेलना पड़ रही है। बताइए सर, आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम गोविंद कुमार, करियर रोशन कोचिंग का डायरेक्टर।
अच्छा।
हम स्थानीय लोगों से यही कहना चाहता हूँ कि ये जो कंस्ट्रक्शन जो हुआ है काफ़ी अच्छा नहीं माना जाता है। अभी एग्ज़ाम का टाइम चल रहा है, जैसे टेंथ का एग्ज़ाम का टाइम चल रहा है, काफ़ी बच्चा इससे प्रभावित हुए हैं, क्योंकि इससे धूल मिट्टी काफ़ी बढ़ता है और बच्चा के एग्ज़ाम देने में काफ़ी कठिनाई होती है। हम लोग यही कहना चाहते हैं कि इस पर ज़्यादा से ज़्यादा कार्रवाई की जाए और ज़्यादा से ज़्यादा इस न्यूज़ को जहाँ तक फैलाने की कोशिश किया जाए। हम लोगों को आदेश रहेगा कि देखिए अभी भी जैसे गाड़ी आ रहा है, देखिए कितना धूल उड़ रहा है। एग्ज़ाम देने में सबसे ज़्यादा बच्चा, बच्चों को कठिनाई होती है। हम यही कहना चाहते हैं।
अभी फ़िलहाल वर्तमान में चलिए एग्ज़ाम है, बच्चा छः दिन सात दिन सर्वाइकल कर लेगा, लेकिन जो हम लोग, जो आप लोग इस क्षेत्र के जनता हैं, जो इस क्षेत्र से जाते हैं, यहाँ पर अनुमंडल हो या जिला हो या और भी कहीं हो, क्या अभी जो धूल के कारण किस प्रकार की सामना करने पड़ रहा है, ये बताइए हमको।
धूल से हम लोगों को बहुत ही कठिनाई होती है। हम लोग जैसे यहाँ पर पढ़ाते हैं, काफ़ी बच्चों को सामना करना पड़ता है, आँख में धूल पड़ जाता है, कभी गिर जाते हैं गड्ढा में। यहाँ गड्ढा भी देखिए काफ़ी खुदाई किया गया है, गड्ढा भी, भी काफ़ी खुदाई की गया है। इतना कंस्ट्रक्शन के चलते नहीं किया जाता। अभी जैसे मिट्टी डाला जाता है, तीन फीट मिट्टी डालना चाहिए, अभी लगता है एक भी फीट माटी यहाँ पर नहीं डाला है, एक भी फीट यहाँ पर माटी नहीं डाला है। खाली माटी को क्या क्या रोड पर बिछा दिया गया, काहे के लिए? धूल उड़ने के लिए। धूल माटी बिछा दिए तो इसका कुछ उपाय तो करना चाहिए। जैसे हम बिछा दिए तो इसका कुछ उपाय करना चाहिए, इसका उपाय नहीं किए, बिछा दिए और चले गए।
अगर अगर यह जो काम है मशीन से नहीं करके सपोर्ट that अगर मान के लिए मजदूर के द्वारा अगर किया तो शायद इतना जो है इस रोड पे मिट्टी नहीं रहता।
ना सही बात है, अगर मजदूर से किया जाता तो इतना मिट्टी नहीं रहता, हंड्रेड परसेंट है कि इतना मिट्टी नहीं, तो इतना क्षेत्रफल जो ले लेता है मशीन के द्वारा, उसमें भी क्या करता है, रात को किया जाता है, सुबह को मशीन के द्वारा नहीं किया जाता। कोई भी काम करेगा तो इस रात को किया जाता है।
रात को किया जाता है।
हाँ, रात को किया जाता है।
अच्छा, बताइए कि आप जो है सो अपने क्षेत्र के जो भी जनप्रतिनिधि हैं, छोटे से बड़े जो भी हैं, ठीक है, आप उनको जो है सो कहीं ना कहीं वोट दे के कहीं ना कुछ आशा के साथ जिताए थे और अपने क्षेत्र के विकास के लिए जिताए थे, ठीक है, विकास तो हो रहा है, लेकिन विकास के निर्माण कार्य में अगर आप गाय गिनने के बजाय से आप गौशाला गिल, गिनते जा रहे हैं, इस पर आपका क्या कहना है?
सही बात है, आपका भी कहना सही है कि हम जिस क्षेत्र में रहते हैं उस क्षेत्र को जनता के द्वारा किन्हीं प्रतिनिधि को जिताया गया है, किन्हीं प्रतिनिधि को जिताया गया, उनका काम है कि मेरा क्षेत्र में जो काम हो रहा है उस पर कुछ ध्यान दिया जाए, उस पर कुछ ध्यान दिया जाए। और इस क्षेत्र का जो भी विकास हो रहा है, ये लगभग तीन साल से कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तीन साल से कंस्ट्रक्शन चल रहा है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
हम लोगों से यही आशा है कि इस पर जो कार्रवाई की जाए सख्त रूप से किया जाए।
अच्छा। कुछ अभिभावक गण जा रहे हैं, मैं इनसे भी थोड़ा सा राय विचार लेना चाहता हूं कि सर आप बताइए, अभी आप लेट हो रहा है आपको, ठीक है सर आप निकलिए, ठीक है, शायद इनके बच्ची की परीक्षा है और ये लेट में है, सेशन में है, लेट में अभी जा रहे हैं। बताइए सर, अभी आप सर कहाँ से आ रहे हैं?
अभी हम पटसा से आ रहे हैं।
पटसा से आ रहे हैं, अभी पटसा से आ रहे हैं और कहीं ना कहीं आप अभी अपने काम से रोसड़ा समस्तीपुर या आपको जहाँ जाना होगा वो आप जाते होंगे।
जी।
अभी इस क्षेत्र में जो ये रोड का जो कंस्ट्रक्शन जो काम हुआ है और कंस्ट्रक्शन काम तो कितना क्या खराब क्या बढ़िया हुआ है शायद बताने की जरूरत मुझे नहीं पड़ेगी, शायद आप लोग जानते होंगे।
नहीं। जी सर।
लेकिन अभी वर्तमान में जो मिट्टी का जो कार्य जो है सो पूरा कर आधा मिट्टी आ, मतलब रोड के साइड में और आधा मिट्टी जो है सो रोड पे छोड़ दिया गया है। और अभी आप मोटरसाइकिल से हैं, बताइए आप कितने अच्छे पेंट शर्ट पहन के जो है सो आप चल यहाँ पे जा रहे हैं। बताइए कि आपको रोसड़ा जाते जाते ये पेंट शर्ट का क्या हाल होगा, आपका आप जिस काम से जा रहे हैं आपके शरीर पे क्या हाल होगा, क्या आप इससे सिर्फ पेंट शर्ट तो गंदा छोड़ दिए, क्या इससे आपका तबीयत खराब नहीं हो सकता है, क्या आप इसका आपका स्वास्थ्य पे भी कुछ असर नहीं पड़ेगा?
जी जी, ये बहुत ही ख़राब है। अभी आने में बहुत परेशानी हो रही है। जहाँ तक सवाल है आने में तो आँख आँख दर्द पहुँचते पहुँचते लगता है आँख पूरा मेरा ख़राब हो जाएगा। सर सर तो छोड़िए, सेहत सेहत सबसे मेन चीज़ है सेहत। कपड़ा ख़राब हो जाए कोई बात, अभी एक्सीडेंट के पूरे सिचुएशन है, आगे से कौन गाड़ी गुजरा और जितना गर्दा उड़ रहा है पीछे पता ही नहीं चलता है कि आगे कौन सा गाड़ी गुजरा है या पता नहीं चलता है। इसलिए जो काम हो रहा है बहुत गलत। आज उसके बाद कोई पानी की भी व्यवस्था नहीं, हल्का पानी छिड़क दिया जाए ये भी व्यवस्था नहीं किया गया है। और बात ये अभी जो है
नहीं नहीं, पानी छिड़कने की बात तो दूर की बात है, कम से कम मिट्टी का जो है सो पूरा मतलब है सो लगभग फिफ्टी फिफ्टी नहीं लगभग ट्वेंटी five percent रोड पे मिट्टी है।
हाँ जी, fifty percent road पर ही मिट्टी है। आज जबकि किनारा में गिराना चाहिए, आधा खधा में गिराना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं कि आधा से ज़्यादा मिट्टी रोड पर ही है। ऐसे बहुत परेशानी, आने जाने वाले को बहुत परेशानी, हमको खुद परेशानी बहुत हो रही है। अभी गाड़ी जा रहे हैं, अभी गाड़ी जा रहे हैं, इतना दिक्कत हो रहा है कि आँख आँख दर्द कर रहा है। और उसके बाद बहुत धूल भी उड़ रहा है।
अच्छा, आपका नाम क्या हुआ?
राजू कुमार महतो हैं,
राजू कुमार महतो। आप कहाँ से हैं?
काले काले पटसा से।
काले प्रसाद से, हसनपुर विधानसभा से।
जी जी हसन।
आप अपने विधायक को क्या कहना चाहेंगे इस मुद्दा पे?
देखिए, विधायक तो हम कहना नहीं चाहिए, लेकिन कहते हैं हम लोग उनको विधायक चुने ही नहीं। अब जहाँ जीत के चले गए वो, अरे आज तक आए नहीं, जनता का क्या हाल है पता नहीं, आज तक आए ही नहीं।
अच्छा,
वहाँ पटना में दोनों भाई जाकर बैठे हुए हैं, क्या कर रहे हैं पता नहीं। आगे कम से कम अपना क्षेत्र के जनता से एक बार तो मिलिए।
नहीं नहीं, चूंकि वो जो यहाँ के जो आपके विधायक हैं तेज प्रताप यादव जी, वो जो प्रतिनिधि शायद जो है वो शायद विभा देवी जो है बिथान के हैं, उनको जो है सो प्रतिनिधि के रूप में इस क्षेत्र के में प्रभारी दे दिए हैं, उनको आप क्या कहना चाहिएगा?
नहीं, उनको यही कहना चाहेंगे कम से कम आपको जब उस पद पर रख के वो चले गए हम, तो आप आकर एक बार मिलिए, देखिए जनता क्या तकलीफ है, रोड पे आके घूमिए तब ना पता चलेगा कि जनता के पास क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है, तब आप समझ पाइएगा।
हम्म, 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 हम्म,
आप उनके उनके माध्यम से तो आप उनको आप आप ही पहुंचाइएगा संदेश कि यहाँ की जनता की ये परेशानी है।
हम्म।
हम यही कहेंगे कि आप आइए और देखिए जनता के क्या पास दिक्कत है और उसी हिसाब से।
इस ये रोड जो ये रोड जो एस एच का जो शिलान्यास लगभग दो ढाई साल पहले किया गया था, तो मुझे लगता है कि पूर्वी क्षेत्र के लोग को जो है सो लमसम 10 से 15 किलोमीटर का जो है सो दूरी कम हो गया होगा। क्या यह बात सही है या गलत है?
नहीं है सही, रोड बना है तो अच्छा है, लेकिन यहाँ सुविधा बढ़ा है, लेकिन बहुत धीमी गति से काम हुआ, धीमी गति से काम हुआ, ये बात सही, इसको पहले हो जाना चाहिए।
धीमी गति से और जी जी हाँ हाँ हाँ
आप जहाँ छूटा है वहाँ बन रहा है, तो जहाँ बन गया वहाँ टूट रहा है, ये दिक्कत है।
हाँ हाँ जहाँ पे तब पीछे से आगे से बन रहा है और पीछे से इसका खत्म हो रहा है,
आप पीछे से ख़त्म हो रहा, ख़त्म हो रहा है जी। इसमें बहुत टाइम लग गया है, इसको एक साथ काम ख़त्म करना चाहिए था। अभी मान लीजिए हम यहाँ पे खड़े हैं, आगे वहाँ बन ही रहा है, तो जहाँ जहाँ पुलिया दिया वहाँ बना ही नहीं है। पुलिया लंग बहुत डेंजर बना है, यहाँ कल तक कल तक खराब था, आज दो चार दिन पहले इसको किया है, लेकिन फिर भी यहाँ डेंजर है, डाइवर्सन है, डेंजर है, यहाँ प्लेन नहीं किया गया, निपा पोती करके निकल गया है।
मतलब नीपा पोती करके निकल जा रहा है।
ठीक ठीक है। देखिए मैं आपको यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं मैं उनसे भी आ, मिलाया हूँ और कुछ एक और हमारे गार्जियन स्वरूप यहाँ पे जा रहे थे। सर आप अपना नाम बताइएगा जरा।
अजय प्रताप।
जी सर।
अजय प्रताप।
अजय प्रताप। सर आप कहाँ से हैं और अभी कहाँ जा रहे थे?
अभी रोसड़ा जा रहे हैं।
दूसरा जा रहे थे सर। और आप कहाँ से हैं आप सर?
कुंडल है यहीं सिंघिया प्रखंड कुंडल।
कुंडल, सिंघिया प्रखंड कुंडल से हैं सर। बताइए कि ये जो अभी जो मिट्टी के कारण से आपको किस प्रकार की परेशानियां हो रही है, ये बताइए सर।
ये तो बहुत अच्छा
जी जी, थोड़ा सा गाड़ी आगे बात करना चाहूँगा। जी जी जी। देखिए दो मिनट में इनको खांसी हो गया धूलकन के कारण से, फिर भी इनका विचार मैं आप लोगों के सामने प्रकट करना चाहता हूँ।
बहुत बढ़िया कार्य आपका है।
इधर आ जाइए कैमरामैन भैया, इधर आ जाइए।
बहुत बढ़िया कार्य आपका है और सच पूछिए तो ये जितना धूल उड़ रहा है इससे मतलब कि जो है सो छाती में संक्रमण होने की संभावना कई गुना है।
जी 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 जी। हाँ हाँ हाँ। जी जी।
और इस प्रकार का जो ये ठेकेदार लोगों का जो कार्य है ये बहुत ही गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए और इसकी व्यवस्था करनी चाहिए।
हाँ हाँ। गलत है। अच्छा।
लोगों को बहुत सारी परेशानियां हो रही हैं, आँखों में धूल जाने के कारण आँख में भी इन्फेक्शन होने का डर है और श्वसन प्रणाली जो है वो भी खराब होने की हाँ पूरी पूरी हंड्रेड जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ हाँ हाँ। खराब होने काफी हंड्रेड परसेंट लगभग हंड्रेड परसेंट चांस कह सकते हैं इसको, जिस तरह से धूल उड़ रही है और आधा जो है सो धूल मतलब रोड पे ही छोड़ दिया गया है।
जी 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 जी।
जी जी जी।
और इसको अविलंब जितनी जल्दी हो सके सरकार को चाहिए या प्रशासन मतलब कि इस पर जो है सो ध्यान दे और धूल कण को हटवाए।
हाँ हाँ हाँ।
जी।
और इस रोड के निर्माण कार्य के बारे में सर आप क्या कहेंगे?
निर्माण कार्य तो हमारे रीजन में नहीं, हम तो हाल फ़िलहाल
नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मेरा कहने का मतलब यह है कि रोड का जो कंस्ट्रक्शन जो जो भी एजेंसी काम कर रही है, इनका रोड का जो काम का जो करने का तरीका है, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
बहुत डिले है। हमको लगता है कि कोरोना काल में जिस प्रकार से समय था उसको बहुत तेज़ी से किया जा सकता था, लेकिन मतलब कि कहीं ना कहीं <coughs> प्रशासनिक हो या <clears throat> ये ठेकेदार का जो भी कार्य है बहुत डिले है और इसको मतलब जितना जल्दी हो पूर्ण कर ले, क्योंकि रोड बनने में समय लगता है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
अगर मान लीजिए लगा रहे हैं तो इससे आवागमन बहुत ज़्यादा प्रभावित रहता है।
हम्म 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 हम्म।
ठीक है, अगर ये तेज़ी में अगर हो गया रहता है, ये दो तीन साल से सुन रहे हैं कि काम चल रहा है और तीन साल में अभी तक इतना छो, छोटा सा रोड नहीं बन बना पाया, तो मतलब कि ठेकेदार पर भी एक्शन होनी चाहिए, ये प्रशासन एक्शन लेना चाहिए इस पर।
चल रहा चल रहा। जी जी। जी जी। हाँ हाँ।
हाँ
अच्छा सर एक चीज़ बताइए, चूंकि हम अभी बार बार जिक्र कर रहे हैं कि रोड का जो कंस्ट्रक्शन का जो काम है वो लगभग का मुझे लगता है कि घटिया काम है, शायद आगे से रोड बना के जा रही है और पीछे से रोड जो है सो टूटते हुए चल जा रहा है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ठीक है, इस पे सर आप क्या कहना चाहिए?
यहीं आगे में आपको ये देख रहे हैं, ये पुल के निर्माण के बाद ये देख रहे हैं कितना मतलब कि रोरी उड़ा हुआ है।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
इसी प्रकार आगे भी आपको रोरी उड़ा जी
हाँ, जहाँ जहाँ है और रात में ये रात में काम करते हैं बिना लाइट का। मैं मेरे पास वीडियो है, मैं दिखाऊंगा कि यहाँ पे बिना लाइट का टॉर्च बार के और काम करते हैं, और काम करने के बाद सुबह काम करते हैं, दो दिन बाद पीछे उखड़ के चल जाता है।
बिना लाइट का जी जी जी।
यही आगे में भी इसी प्रकार का रोड उखड़ा हुआ है, जिस पर सरकार ध्यान दे, क्योंकि सरकार इतना खर्च करती है और अगर मान लीजिए इस प्रकार से अगर कार्य होगा तो ये तो प्रशासन के पैसे का मतलब कि दुरुपयोग है, सरकार के पैसे का दुरुपयोग है।
हाँ। हाँ हाँ। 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 हाँ हाँ हाँ।
हाँ।
गाय गिलते गिलते मतलब गौशाला भी गिलना चाह रहा है।
गिल गिलना जी।
<laughs> अच्छा अच्छा ठीक है सर, आपका नाम क्या हुआ?
हाँ हाँ। अजय प्रताप।
अजय प्रताप। आप सिंघिया प्रखंड से और आपका कुंडल कुंडल है।
कुंडल कुंडल जी जी कुंडल।
धन के बारे में, इस रोड के बारे में दिखाने का प्रयास किया। मैं चाहता हूं यहाँ के स्थानीय विधायक और यहाँ के जो इस रोड कंस्ट्रक्शन के जो भी पदाधिकारी, बड़े पदाधिकारी हैं, मैं उनसे आग्रह और विनती करना चाहता हूँ इस रोड पे जो है सो पहल करें और कहीं ना कहीं जो है सो रोड का जो भी कार्य गड़बड़ी हुआ है या यहाँ पे जो स्थानीय लोग को, जिस क्षेत्र के लोग को जो इस आ, मतलब धूल से सामना करना पड़ रहा है और इस निर्माण कार्य में जो भी घटिया काम हुआ इस पे जो है सो आ, अपने स्तर से देखकर और इस निर्माण कार्य एजेंसी पे जो है सो कार्रवाई करने की कृपा करें। तब तक के लिए मैं गौरव कुमार सिन्हा, बीएनपी न्यूज़ से धन्यवाद।